हीलो फ्रेंट्स आपका हमारे चल्मी स्वागत है आज पर्टने बाले आपूरेटर resisting जो अप्रेटर इसके हम कुछ प्रपरटी सबाभें जरुद फंक्शन of X then if we operate operate operator E if we operate E then F E with a difference difference H अगर हमारे पर कोई H दिट डिफरेंस है और हम एफ एक्स पर यह operate करना है तो फ्रेंस क्या होगा हमारे पास E of F X बराबर हो जाएगा F X प्लस H यह होता है इसी तर अगर इसी को E स्क्वार F X हो करना चाहे तो यह हो जाएगा E E F X एक्वल टू E F X प्लस H एक्वल टू F X प्लस 2H इस तर फ्रेंस यह चलता हुए इस प्लस एक्वल टू जाएगा F X प्लस NH यह फ्रेंस हमारे पास एक ट्रम को इसको आगे बढ़ा देता है अब अब सेकंड आता है अपने पास ओपरेटर E inverse definition यह फ्रेंश इफ बाई y वरावर F X इजगे ओपरेटर और इस इफ बाई ग्रावर F X इस प्लस फंक्वल टू इफ इंफ इंपरेट E inverse देन इफ बापरेट E inverse विद प्लस एड़िजिथ डिफ्रेंस हनाहरागा क्या होताहे my friends, e inverse होता है, e inverse fx equal to fx minus h, और e minus 2 fx, ब्रावर होगा, e minus 1, e minus 1 fx, जो कि होजाएगा, e inverse, fx minus h, जो कि होजाएगा, e inverse, sorry, यह होजाएगा, fx minus 2h, इस तरह फिर चलते हुए, e minus n fx, ब्रावर होजाएगा, fx minus nh, यह हमारे पास इसकी, अब इसे कुछ प्रोपर्टीज पढ़ेंगे, properties of the operator, e, अफिर्स operator e की properties होँगे, वो हमारे पास एक फ्रेश्ट प्रोपर्टीज होती है, e, cfx, where c is any constant, where c is any constant, then इसकों क्या कर सकते हैं, c, c, हमें इस पर fx पर operate कराना है, x को variable है, तो यह होजाएगा, c, fx plus h, यह होजाएगा, equal to c, e की power fx, so e fx होजाएगा, so, e cf equal to c e f, यानि कि हमारे पास इसकी constant पर हमने जो प्रेट कराया, तो constant बार आ गया, यह हमने दिया है, इसको कहते हैं, the operator e is commutative for constant, first property थी, वो होगे, यह हमारे पास, the operator, e is commutative for constant, अफिर second property अपने वो अपने पास, the operator, e is distributive, over sum of function f and g, अगर हमारे पास कोई दो function f and g तो उनके उपर जो operator होगए, यह commutative होगा, इसको देख सकते हैं, e fx plus gx, यह कोई दो function है, सम के उपर operate कराया है, तो फ्रेस जो हो जाएगा, fx plus h plus gx plus h, यह होगे हैं, हमारे पास, e fx plus g, so e gx, so हम कह सकते हैं, e f plus g equal to e f plus eg, प्रेस अबड़र्श थर्ड्ट जो होती है, वो होती है, हमारे पास, the linear property, the linear property यह क्या कहती है, यह क्या कहती है हमारे पास प्रॉपरटिफ्ल करेताई, अगर e हमारे पास कोई c1 fx plus c2 gx, पर operate कराए जाए, तो यह हमारे पास आजाएगा, c1 , स्यी बन ऐ एफ एक्स फ्लस सीटू ई जी एक्स इसको हम प्रूब करते हैं तो इसे प्रूब कर सकते हैं पहले हमने LHS ले लिया LHS C1 Fx plus C2 Gx अब इस पर उप्रेट कराए तो यह होगा है C1 Fx plus H plus C2 Gx plus H अब फिर इसको क्या लिख सकते हैं C1 E Fx plus C2 E Gx जो कि में प्रूव कर रहा था और थर्ड प्रोपर्टी है वह है दा लॉफ इंडेक्सेश दा लॉफ इंडेक्सेश यह लोग क्या कहता है प्रेंस अगर E M को हम E N पर ऑपरेट कराएं तो यह हो जाएगा हमारे पास E M plus N Fx इसको प्रें ऐसे सो कर सकते हैं प्रूव कर सकते हैं E M by LHS ले ले E M E N Fx तो इसको हम लिख सकते हैं E M E N को Fx प्लस N H यह हो गया है अब हमने इस फंक्शन पर इसको प्रेंट कराएं तो यह हो जाएगा E M Fx प्लस N Fx प्लस M H तो यह हो गया हमारे पास Fx प्लस M प्लस N common ले लिए सकते हैं E M प्लस N Fx तो फिर यह प्रूब होगा है हमारे पास है अगली प्रोपर्टी आपने पास 5 प्रोपर्टी है वह अपने पास है दा ओप्रेटर E और इन्ड डील और क्मुटिटिव है कि फेटस इसमें हमें सो करणा है यह दोनों कमुटिटिव होते हैं आपकी E DL बराबर डैल यी यह प्रूब करना है हमें तो हम पहले इस टेंब को ले लेते हैं डैल इस term को ले रहे हैं चलो del e इस term को ले रहे हैं तो यह हो जाएगा हमारे पास del e of fx को यह function है उसके हमने अपरेट करा दिया इसको तो यह हो जाएगा del fx plus h तो यह हो जाएगा fx plus 2h minus fx plus h अपर इसको क्या लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं e इसको हम कट लिख सकते हैं e fx plus h minus e fx यह लिख सकते हैं इसको तो हम फिर्ट से यहां से e common ले ले अगर e common ले ले तो अंदर बच गया है fx plus h minus fx क्योंकि हम पहले property पढ़ चुके हैं कि यह इस पर कम्यूटिटिव होता है एर्ड पर माइनस पर दोनों पर कम्यूटिटिव होगा तो यह वह जाएगा हमारे पास e और यह क्या है हमारे पास डेल fx सो डेल e equal to e डेल अब फ्रेशन पढ़ते हैं सब some important relation between the operator डेल नेवला एंड e अब इनके बीद में कुछ डेलेशन पढ़ते हैं तो फर्स्ट डेलेशन पढ़ते हैं वह होता है अपने पास e equal to one plus डेल अब इसको प्रूव करते हैं प्रूफ तो e equal to one plus डेल प्रूव करने के लिए सबसे पहले फ्रेशन हमें यहाँ पर कोई इस पर बाई रहस बन प्लस डेल और कोई फंक्सन है fx उस पर हमने ओपरेट कर आया है तो यह हो गया fx के तो अंदर मिल्टिप्ला हो जाएगा प्रूज डेल यह डेल fx का हो जाएगा हमारे पास डेल fx इसको क्या लिए सखते है fx plus इसको लिए सखते है fx plus h minus fx तो fx इससे इकट गाए तो यह होगा fx plus h इसको क्या लिए सकते हैं इफक्स फ्रेंट सो इकल टू मतलब बन प्लस डेल आफ एकल टू इफक्स इसको भून प्लस डेल एकल टू ईज्ट रिलेशन उगया अब सेकंड रिलेशन आता है प्रेंट से मारे पर पास वह आता है e की power n equal to 1 plus dell की power n अब फिर सिरा आता है हमारे पास तो हम इसको प्रूब करने के लिए क्या कर सकते हैं 1 plus dell की power n ये देखते हैं पहले by rhs 1 plus dell की power n fx equal to हम क्या कर सकते हैं इसको हम खुलते हैं तो यह हो जाएगा हमारे पास N C 0 1 की पावर N Del 1 Del 0 sorry Plus N C 1 1 की पावर N-1 Del 1 Plus N C 2 Del की पावर N-2 Del square F X Plus चलता हुआ है Plus N C N Del की पावर N यहां ते चलता जाएगा हुआ F X यह हमारे पास इसको ने खोल लिया तो इसके पावर यह हो जाएगा हमारे पास N C 0 N C 0 1 इसकी पावर 0 तो यह हो जाएगा फ्रस F X यह हमारे पास F X हो गया Plus N C 1 1 की पावर N-1 से कोई फरक परता नहीं तो यह हो जाएगा हमारे पास F X कि जागे इसको क्लिकेंगे तो यह हो जाएगा मारे पास fx प्लस h-fx यह हो गया प्लस nc2 del square fx प्लस चलता हो यह चलता जाएगा ncn del n fx यह हो गया फ्रेंस हमारे पास यह हमारे पास fx fx प्लस nc1 इसको del fx लिख रहे प्लस nc2 del square fx प्लस ncn del nfx अफ्रें हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था वह उसमें यह यह था वाई वाई कोई फ्रेंस था उसकी यह प्लस ns पर निकाल रहे था वह हमारे पास इसके निकाल रहे था यह प्लस nc1 डल वाई ए प्लस nc2 डल स्क्वार वाई ए प्लस यह फॉर्मूला पढ़ा था तो उसी फॉर्मूली से यह हो जाएगा हमारे पास यह फंक्शन हो जाएगा यह हमारे पास हो जाएगा एव एक्स प्लस nah उसी फॉर्मूली से यह फंक्शन अपस प्लस एन नज आ गया तो यह जो हो गया है 相信 हो जुच acum इंवल्ग एक्वगल टू डेल इनवर्स को प्रोँब करते हैं तो by LHS, LHS हम नहीं ले लिया है nivala Fx एकल टू क्या लिख सकते हैं सको fx- realm Fx-도षे यह हो गया तो अब इसको क्या लेख सकते हैं फ्रेंड's इसको में इनवर्स इसको हम डेल में change करना है तो डेल में change करने के लिए हमें क्या करना होगा एक प्रेश प्लस ह जोड़ना होगा हमें तो यह होगा f-s माइनस f-x माइनस h अब फिर यह आगे हमारे पास तो हम इसको कि अब हम you way Rs ले ले ते है बैरव किया किया किरता डेल इंवर्स ऑब एंवर्स डेल इंवर्स डल इंवर्स डीवर्स डेल ट्रक्ष इंवर्स डेल हम रहे पास याप फ़्रस fx पर आपर होता है आमारे पास fx-h तो यह हो गई एफ fx-h अब इसको हमने fx-h निकल दो यह हो जाएगा हमारे पास kis ऐस ऐस माइनस fx-hr टैल क्या क्या करता है आग ट्रसमें से एक को कट दो यह होगा हमारे पास दो सू RHS equal to LHS हम relation number 4 परते हैं relation number 4 क्या कहती है हमारे पास del equal to 1 minus E inverse इसको खुलने है थे by RHS प्रूब करते हैं by RHS तो del इसल नेभला F x equal to F x – F x – H तो फरे इसको क्या लिख सकते है है os इसको क्या लिख सेकते हैं e inverse fx यह क्या दिख सेकते हैंierno yeah of effects ऐद्वला दिख सो इस देश कह दिख Σे नेवला एक Ol तो रहा था arbitrarily नेवला एकbell टू बन मैने उन्हों मैंने । फ्रोबटटी नमlect पढ़ते हैं एक प्रवंस प्रवर्टिन नम्बर Mitch 25 क्या कहते पने पास बन प्लस डंवन माईनस डैल यह उता है अब यह प्रूँप करते हैं तो यह करने के लिए बन प्लस डेल 1-del of fx equal to पहले हम इस पर उप्रेट करा रहेते हैं इसको 1-del को बारी रखते हैं इसको किस पर उप्रेट कराते हैं तो यह हो जाएगा हमार पास fx-del fx यह हो गए तो यह हो गए 1-del fx-fx fx-fx तो यह हो गए यहां पर पास निवला है निवला तो यह हो गए निवला होगा तो यह होगा fx-fx-h यह होगा यह होगा fx-fx-h तो उस कंडिशन में यहां पर आजाएगा 1-del fx यह तो fx रहेगा minus यहां से यहां से कर रहे हैं यहां से इस टर्म को आज़ेश लिख रहे हैं निवला fx यह होगा तो बन प्लस डेल तो रहा आपने पास fx- निवला पर एपलाई कर दिए तो यह होगा fx-fx-h अब यहां से बन प्लस डेल यह हो गया fx यह माइनस एक्स अजाएगा तो यह कट जाएगा तो यह रजाएंदर अवर यह बाहर लिख्या ने इस पर अपलाई क्या हें तो यह हो जाएगा fx-h प्लस डेल fx-h अब इस पर अप्लाई किया तो यह हो जागा fx-h प्लस डेल क्या कहता है अब अर्ली टर्म में से पिछली बार टर्म गटा दो यह हो जाएगा तो यह यह कट गए यह गए fx और यह हमने क्या क्या था हमने प्लस डेल वन माइनस नेवला ओफ एपक्स एक्वल टू fx आ गए हमारे पास एक्वल टू fx आ गए सो बन प्लस डेल बन माइनस नेवला एक्वल टू बन हैंस प्रूब अब फिर सब केस नमबर शिक्स लेते हैं केस नमबर शिक्स क्या कहता है हमारे पास डेल माइनस नेवला एक्वल टू डेल नेवला का मल्टिप्लाई यह होता है हमें यह प्रूफ करना है तो फ्रेंच यह प्रूफ करने के लिए हमें प्रूफ बाई एलेचेस बाई एलेचेस कर रहे हैं तो हम डेल माइनस एफ एक्स तो डेल बराबर क्या होता है एक्ष और नेवला। एक्ष पराबर क्या होता है एक्ष माईनस एक्ष माईनस एक्ष ये बता है अब इसे निखान सकते हैं डैल बाइनस नेवला और एक्ष एकोल टू यह होगा देल fx माइनस नेवला fx एकोल टू यह होगा fx प्लस h माइनस fx माइनस नेवला fx माइनस अगा दो यह माइनस आज दो मैनस आजागो यह प्लस हजाग प्लस fx-h यह ओगा fx-h माइनस 2fx मारे पास अब यह आ चुका है तो हम नाव बाई आरेचेस अब हमने आरेचेस ले दिया तो आरेचेस डेल ईफ लरफ लेमड़ा एपक्स तो पहले फरेंस डेल नेवला पह पहले तो दियल नेवला पहनूल मुदा तो यह हो जाएगा fx plus h minus fx and minus यह हो जाएगा f फिर्स डेल क्या कहता है अगली टर्म में से पिछली टर्म को मानिस कर दो तो यह हो जाएगा अगली टर्म fx sorry fx मानिस अब पिछली टर्म में से मानिस कर दो fx minus fx minus h यह हो जाएगा फिर्स मारे पास fx plus h यह minus 2fx हो जाएगा minus 2fx minus और मानिस मानिस से मल्टिपले होगे प्लस यह होगे fx minus h so rh is equal to lh और यहीं ख्रेंट से प्रूव करना था था थैंक्यू ख्रेंट्स